ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपके सामने पंचांग के अध्ययन की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए एक नया वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आज की वीडियो में चर्चा का विषय क्या है, आज हम किस चर्चा को लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं, आज की वीडियो का शीर्षक क्या है, आइए देखते हैं। प्रस्तुत है आज के वीडियो में चर्चा का विषय पुष्कर योग। जी हां, अत्यंत महत्वपूर्ण योग, अत्यंत लाभदायक योग, लेकिन कब बनता है, कैसे बनता है, इससे क्या-क्या लाभ होते हैं, यह योग क्या गुण लेकर के आता है, इस तरह की संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है, इसलिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिए। पुष्कर योग सूर्य एवं चंद्रमा के साथ दो विशिष्ट नक्षत्रों के संयोग से तैयार होता है। आइए देखते हैं कैसे तैयार होता है। जब सूर्यदेव विशाखा नक्षत्र में और चंद्रदेव कृतिका नक्षत्र में होते हैं तो यह स्थिति पुष्कर योग कहलाता है। जिस दिन, जिस समय, जिस कालखंड में सूर्यदेव विशाखा नक्षत्र में हो और चंद्रदेव कृतिका नक्षत्र में हो तो यही स्थिति पुष्कर योग कहलाती है। सूर्य और चंद्र की यह अवस्था एक साथ होना अत्यंत दुर्लभ होता है, इसलिए इस योग को शुभ योगों में विशेष महत्व दिया गया है। भैया, सूर्यदेव विशाखा नक्षत्र में हो और चंद्रदेव कृतिका नक्षत्र में हो तभी पुष्कर योग बनता है। और यही यहां पर कह रहे हैं कि ऐसी स्थिति अत्यंत दुर्लभ होती है कि सूर्य विशाखा में और चंद्र कृतिका में एक साथ मिल जाएं, इसीलिए इसे शुभ योगों में विशेष महत्व दिया गया है, क्योंकि यह अत्यंत दुर्लभ स्थिति है। बहुत ही कम ऐसी स्थिति प्राप्त होती है जब पुष्कर योग का संयोग होता है, अर्थात सूर्यदेव विशाखा नक्षत्र में होते हैं और चंद्रदेव कृतिका नक्षत्र में होते हैं। सूर्य विशाखा में आते जाते रहते हैं, चंद्र कृतिका में आते जाते रहते हैं, लेकिन सूर्य विशाखा में और चंद्र कृतिका में एक साथ जब होते हैं तब यह स्थिति बनती है कि पुष्कर योग जैसा महान योग आपके सामने आ चुका होता है। यह योग सभी शुभ कार्यों के लिए उत्तम मुहूर्त होता है। यदि आप यह देख लिए कि पुष्कर योग मिल रहा है, इतने तारीख को पुष्कर योग आने वाला है, तो उस समय आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं, क्योंकि यह समस्त शुभ कार्यों के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त माना गया है। पुष्कर योग भी कई रूपों में है, आइए एक एक करके देखते हैं। द्विपुष्कर योग।
द्विपुष्कर योग वार, तिथि एवं नक्षत्र के विशेष संयोग से बनता है। विशेष वार, विशेष तिथि एवं विशेष नक्षत्र का जब एक साथ संयोग हो जाता है तब द्विपुष्कर योग बनता है। जब रविवार, मंगलवार या शनिवार के दिन, यहां पर क्या है, विशेष वार, विशेष तिथि और विशेष नक्षत्र के योग से, तो वार में क्या क्या, रविवार, मंगलवार और शनिवार। तिथि में द्वितीया, सप्तमी या द्वादशी में से कोई तिथि हो, और नक्षत्र में चित्रा, मृगशिरा व धनिष्ठा में से कोई भी एक नक्षत्र हो तो द्विपुष्कर योग बनता है। अब आप यहां पर क्या समझे थे कि विशेष वार, तिथि एवं नक्षत्र के विशेष संयोग से द्विपुष्कर योग बनता है। तो रविवार, मंगलवार, शनिवार में से कोई एक दिन हो जाए, द्वितीया, सप्तमी, द्वादशी में से कोई एक तिथि हो जाए, चित्रा, मृगशिरा एवं धनिष्ठा में से कोई एक नक्षत्र हो जाए तो वह दिन द्विपुष्कर योग का दिन हो जाता है। वह समय द्विपुष्कर योग का समय हो जाता है। द्विपुष्कर योग में जिस कार्य को किया जाता है वह दोगुना फल देता है। जो भी कार्य आप द्विपुष्कर योग में करेंगे वह कार्य आपको दुगना फल देने वाला होगा। यह योग लाभ और हानि दोनों में ही दुगना फल देता है। यदि लाभ मिलने वाला है तो दुगना लाभ मिलेगा, यदि हानि होने वाली है तो दुगनी हानि भी होगी। इस योग का शुभ अशुभ से सीधा संबंध न होकर उस दिन के आनंद आदि योग के फल को द्विगुणित अर्थात तो दो गुना करने से है। जब द्विपुष्कर योग आता है तो क्या शुभ फल होगा, क्या अशुभ फल होगा, यह तो अलग बात है। शुभ अशुभ से किसी भी प्रकार से सीधे संबंध नहीं जुड़ता है, बल्कि उस दिन आनंद आदि योग में से कौन सा योग है, उसके क्या फल प्राप्त होंगे, उसे दो गुना कर देता है। द्विपुष्कर योग वाले दिन यदि कोई शुभ कार्य किया जाए तो उसके फल में दोगुनी वृद्धि होती है। यदि आप द्विपुष्कर योग वाले दिन कोई शुभ कार्य कर रहे हैं तो उसके फल में दुगनी वृद्धि होकर के प्राप्त होगी, शुभता में वृद्धि हो जाएगी। लेकिन इस योग वाले दिन यदि कोई अशुभ मुहूर्त बना हो तो वह भी अपनी अशुभता में दोगुनी वृद्धि करता है। यदि आप देख रहे हैं कि पुष्कर योग बन रहा है और साथ ही साथ उस दिन कोई अशुभ मुहूर्त बन जाए, या तो आनंद आदि योग में से कुछ ऐसी स्थितियां हों कि खराब फल प्राप्त होने की स्थिति आ रही हो, तो उसकी अशुभता में दुगनी वृद्धि हो जाएगा, वो दोगुना अशुभ हो जाएगा।
अतः द्विपुष्कर योग वाले दिन मुहूर्त का विशेष ध्यान रखना चाहिए। यदि द्विपुष्कर योग देख करके आप कुछ काम कर रहे हैं तो उस दिन के विशेष मुहूर्त को, आनंद आदि योग को भी देख लीजिए। यदि सब कुछ सही है और आप कुछ काम कर जाते हैं तो उसका दुगना शुभ फल प्राप्त होगा। लेकिन वहीं यदि कुछ गड़बड़ होने की स्थिति है और वहां पर खराब मुहूर्त भी मिल रहा है तो उस खराब मुहूर्त की खराबी दुगनी हो जाएगी। इसलिए बहुत सोच समझ करके कोई काम किया कीजिए और जब द्विपुष्कर योग हो तो उस समय विशेष रूप से ध्यान देते हुए कोई काम किया कीजिए। त्रिपुष्कर योग। त्रिपुष्कर योग वार, तिथि एवं नक्षत्र के विशेष संयोग से बनता है। द्विपुष्कर भी ऐसी बन रहा था, वार, तिथि एवं नक्षत्र के विशेष संयोग से। त्रिपुष्कर भी ऐसे ही बनता है। जब रविवार, मंगलवार, शनिवार के दिन वार में से रविवार, मंगलवार, शनिवार हो, तिथि में द्वितीया, सप्तमी एवं द्वादशी में से कोई भी एक तिथि हो और नक्षत्र में विशाखा, उत्तरा फाल्गुनी, उत्तराषाढ़ा, पूर्वा भाद्रपद, पुनर्वसु व कृतिका में से कोई भी एक नक्षत्र हो, तब त्रिपुष्कर योग बनता है। यहाँ पर वार, तिथि और नक्षत्र के विशेष संयोग से त्रिपुष्कर योग बताया जा रहा है। तो वार में से रविवार, मंगलवार, शनिवार में से कोई भी एक वार हो, तिथि में द्वितीया, सप्तमी एवं द्वादशी में से कोई एक तिथि हो और नक्षत्र में तो इतने सारे हैं, विशाखा, उत्तरा फाल्गुनी, उत्तराषाढ़ा, पूर्वा भाद्रपद, पुनर्वसु व कृतिका में से कोई भी एक नक्षत्र हो तो इनका किसी भी प्रकार से संबंध बन जाए तब त्रिपुष्कर योग बन जाएगा। त्रिपुष्कर योग में जिस कार्य को किया जाता है वह तीन गुना फल देता है। त्रिपुष्कर योग में आप कोई भी कार्य करिए उसका तिगुना फल प्राप्त होता है। यह योग लाभ और हानि दोनों में ही तीन गुना फल देता है। यदि आप कोई लाभ वाला काम करने जा रहे हैं तो तीन गुना लाभ निश्चित रूप से प्राप्त होगा, लेकिन यदि हानि होनी है तो तीन गुना हानि अवश्य प्राप्त होगी। त्रिपुष्कर योग वाले दिन यदि कोई शुभ कार्य किया जाए तो उसके फल में तिगुनी वृद्धि होती है। लेकिन इस योग वाले दिन यदि कोई अशुभ मुहूर्त बना हो तो वह भी अपनी अशुभता में तिगुनी वृद्धि करता है। ध्यान रखिएगा, यदि आप त्रिपुष्कर योग वाले दिन कोई शुभ कार्य करने जा रहे हैं तो उसके फल में तीन गुनी वृद्धि तो हो जाएगी, लेकिन जिस दिन त्रिपुष्कर योग है उस दिन कोई अशुभ मुहूर्त बन जा रहा हो और उस दिन आप कोई कार्य कर बैठे तो उस अशुभ मुहूर्त की अशुभता में भी तिगुनी वृद्धि हो जाएगी और आपको अनावश्यक हानि का सामना करना पड़ सकता है। अतः त्रिपुष्कर योग वाले दिन मुहूर्त का विशेष ध्यान रखना चाहिए। यदि आप त्रिपुष्कर योग देख लिए हैं, उस दिन कोई कार्य करना चाह रहे हैं, तो आप यह भी देख लीजिए कि उस दिन कोई अशुभ मुहूर्त तो नहीं है, आनंद आदि योगों में से कोई ऐसा योग तो नहीं है जो अशुभ फल देने वाला है। यदि ऐसी स्थिति बने तो उस दिन टाल मटोल कर दीजिए, काम आगे बढ़ा दीजिए। विशेष द्विपुष्कर योग है तो भी और त्रिपुष्कर योग है तो भी आपको कुछ विशेष बातों को ध्यान रखना चाहिए। द्विपुष्कर और त्रिपुष्कर योग विशेष रूप से बहुमूल्य वस्तुओं की खरीदारी करने के लिए अत्यंत शुभ मुहूर्त है। द्विपुष्कर योग हो अथवा त्रिपुष्कर योग हो, उस दिन यदि आप कोई बहुमूल्य वस्तु खरीदने जा रहे हैं तो यह समय अत्यंत शुभ होता है। इन योगों में खरीदी गई वस्तु इस योग के नाम के अनुसार भविष्य में दुगनी या तिगुनी हो जाती है। लेकिन फिर से ध्यान रखिएगा कि द्विपुष्कर योग हो अथवा त्रिपुष्कर योग हो, इस दिन यदि कोई अशुभ मुहूर्त प्राप्त हो रहा हो तो उस मुहूर्त काल में आप कोई खरीदारी मत कीजिए, अन्यथा उससे कोई न कोई हानि हो सकती है। हो सकता है कि आप जो बहुमूल्य वस्तु खरीद रहे हैं वह चोरी हो जाए, कहीं टूट जाए, यदि आप बहुमूल्य वाहन खरीदे हैं तो उसका एक्सीडेंट हो जाए। इसलिए द्विपुष्कर त्रिपुष्कर योग में आप खरीदिए अवश्य, लेकिन साथ में यह भी देख लीजिए कि कोई अशुभ मुहूर्त ना हो। इस तरह से आप पुष्कर योग के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त किए। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आज की यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, जिससे कि सभी लोगों को पुष्कर योग के बारे में जानकारी प्राप्त हो सके। अंत में अपने चैनल के पुराने दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करते हुए नए दर्शकों से अनुरोध करना चाहता हूं कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब भी हमारे चैनल पर कोई भी ज्ञानवर्धक जानकारी उपलब्ध कराई जाए तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो। अब मुझे आगे दीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।